चीन में जारी एशियाई खेलों में मंगलवार को meerut की annu rani ने गोल्ड जीता। इसी के साथ अन्नू भाला फेंक में एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। सरधना के बहादुरपुर गांव निवासी annu rani ने भाला फेंक स्पर्धा में पहला स्थान हासिल किया। जेवलिन क्वीन के नाम से पहचानी जाने वाली अन्नू भाला फेंक में गोल्ड मेडल जीतने वाली पहली भारतीय महिला भी बन गई हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि अन्नू ने गन्ने को भाला बनाकर प्रैक्टिस शुरू की थी। शुरुआत में उनके भाई उपेंद्र ने ही उन्हें प्रशिक्षित भी किया था। नमस्कार, मैं हूं प्रियांशु और आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज। Asian games में स्वर्ण पदक जीतने वाली meerut की annu rani की सफलता की कहानी संघर्षों से भरी है। सरधना के बहादुरपुर गांव निवासी annu rani के पास अभ्यास के लिए भाला खरीदने का पैसा तक नहीं था। ऐसे में उन्होंने गन्ने को भाला बनाकर अभ्यास करना शुरू किया। वो कहते हैं ना कि जब आप किसी चीज को दिल से चाहते हैं तो मुश्किलें आपको रोक नहीं पाती हैं। अन्नू के पास जूते तक खरीदने के पैसे नहीं थे। चंदे से इकट्ठा की गई रकम से जूते खरीदे। कोच नहीं मिला तो भाई उपेंद्र ने ही अन्नू को प्रशिक्षित किया। अन्नू ने गांव के ही स्कूल में सुबह शाम अभ्यास किया। अन्नू की जब जैवलिन में रुचि बढ़ी तो भाई उपेंद्र ने उन्हें गुरुकुल प्रभात आश्रम का रास्ता दिखाया था। घर से 20 किलोमीटर दूर होने के कारण अन्नू अभ्यास के लिए सप्ताह में 3 दिन आश्रम जाती थी। परिवार की आर्थिक स्थिति ऐसी नहीं थी कि दो खिलाड़ियों को खर्चे की दो खिलाड़ियों का खर्चा वहन कर सके। ऐसे में इसे देखकर भाई उपेंद्र ने अपना त्याग किया और बहन को आगे बढ़ाया। annu rani 3 बहन व 2 भाइयों में से सबसे छोटी हैं। उनके सबसे बड़े भाई उपेंद्र कुमार 5000 मीटर के धावक रहे थे। विश्वविद्यालय स्तर की प्रतियोगिताओं में हिस्सा भी ले चुके हैं। बड़े भाई के साथ annu rani ने भी खेल में रुचि दिखाई और सुबह 4 बजे उठकर गांव में ही रास्तों पर दौड़ने जाया करती थी। कई बार पिता ने अन्नू को प्रैक्टिस करने से रोका था, तब अन्नू चोरी से अभ्यास करती थी। Asian games में गोल्ड मेडल जीतकर देश का मान बढ़ाने वाली annu rani को पिछले 2 माह काफी संघर्ष करना पड़ा था। पहले अन्नू को बुखार ने जकड़ा, फिर कमजोरी ने चपेट में ले लिया, लेकिन अन्नू ने हिम्मत नहीं हारी और प्रैक्टिस जारी रखी। नतीजा ये रहा कि अन्नू ने बीमारी व कमजोरी को हराकर अपने देश की झोली में गोल्ड मेडल डाल दिया है। फिलहाल अन्नू के घर पर जश्न का माहौल है। परिजनों की को बधाई देने वालों का तांता लगा हुआ था। annu rani के पिता अमरपाल सिंह ने बताया कि 2 माह पूर्व अन्नू को बुखार ने जकड़ लिया था। बुखार के बाद उसे इतनी कमजोरी आई कि उसका Asian games में खेलना लगभग कैंसिल हो गया था। इसे लेकर अन्नू काफी तनाव में थी। उसके बाद से अन्नू के कोच व टीम के सदस्यों ने उनका मनोबल बढ़ाया, जिसके बाद उसने कड़ी मेहनत की और बुखार व कमजोरी को पीछे छोड़कर देश के लिए गोल्ड मेडल जीत लिया। ऐसे में भारत की इस बेटी के लिए आपकी, आपका क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताएं और देश और दुनिया की ऐसे ही तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए इंडिया न्यूज़।